हेलो एवरीवन, सो आज हम जिस मेडिसिन के बारे में बात करने वाले हैं उसका कीवर्ड है स्टेगनेशन। स्टेगनेशन जिसमें कि ब्लूनेस, कोल्डनेस और इकाइमोसिस इस मेडिसिन में देखने को मिलती है, ठीक है। और इसमें स्टेगनेशन होती क्यों है? क्योंकि इसमें ऑक्सीडेशन, यानी ऑक्सीडेशन का मतलब होता है कि जो हमारे लिविंग सेल्स होते हैं उनको एनर्जी चाहिए होती है, ठीक है। उनको अपने स्ट्रक्चर और अपने फंक्शंस को मेंटेन करने के लिए एनर्जी की नीड होती है और एनर्जी मिलती है ऑक्सीडेशन से, यानी कि जब परफेक्ट अमाउंट में हमारा ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन का एक्सचेंज होता है उसी से ही उनकी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स और ये ऑक्सीडेशन से ही हमारे जो है एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इम्परफेक्ट ऑक्सीडेशन होता है, जिसकी वजह से ये पेशेंट जो होते हैं वो बहुत स्लगिश, बहुत लेज़ी टाइप के होते हैं और इनका डाइजेशन भी बहुत स्लो होता है। और ये पेशेंट जब कभी भी बीमार पड़ा होता है पास्ट में तो ये रिकवर नहीं हो पाता बहुत लंबे समय तक। इस मेडिसिन को अवर्जन होती है मिल्क से, मीट से, फैटी फूड से और इसकी कुछ मोडालिटीज़ हैं जो कि बहुत मार्क्ड है, जो कि है कि इसे फैनिंग से, कोल्ड फैनिंग, कोल्ड बाथिंग से बहुत इश्यूज रहते हैं। एंड क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा गैस की फॉर्मेशन होती है सो टेम्परेरी रिलीफ लगता है आफ्टर बेल्चिंग, बट रिलीफ जो है इसमें टेम्परेरी इसी से ही मिलता है बेल्चिंग से। So this is all about the remedy and the remedy is obviously carbo veg. So carbo veg के बारे में आप और डिटेल में पढ़िए, but this was the keywords for this. So I hope you like this.